आगे बढ़ते हैं। मुरादाबाद से सपा सांसद डॉक्टर HT Hasan ने एक बार फिर विवादित बयान दिया है। देश में कोरोना महामारी और तूफानों को लेकर केंद्र सरकार को जिम्मेदार ठहराया है। उन्होंने कहा है कि शरीयत में दखलंदाजी और खास वर्ग के साथ नाइंसाफी के चलते ये प्राकृतिक आफत आ रही है। ऐसा ही रहा तो आने वाले समय में ऐसी और आफतें आएंगी। कोई और नहीं, डॉक्टर HT Hasan कह रहे हैं, सांसद महोदय समाजवादी पार्टी के। देखिए,
हम और आप और चाहे हिंदुस्तान के ज़्यादातर निन्यानवे परसेंट लोग ये मानते हैं, हम सब धार्मिक लोग हैं, हम ये मानते हैं कि दुनिया का चलाने वाला और दुनिया में इंसाफ करने वाला कोई और है। अगर ज़मीन वाले जब इंसाफ नहीं करते हैं तो आसमान वाला इंसाफ करता है, और जब वो इंसाफ करता है तो उसमें if and but नहीं हुआ करता। आपने देखा नहीं पिछले दिनों क्या हुआ है, लाशों की कित, कितनी बेहुरमती हुई है, कुत्तों को लाशें खानी पड़ गई, दरिया में बहा दी गई। आपने आपने देखा नहीं कि शमशान घाटों में लकड़ी तक नहीं मुहैया कराई गई। आखिर कौन सी सरकार है ये? क्या सिर्फ बड़े लोगों की है? मल्टी मिलियनर्स की सरकार है? गरीब का कोई हक नहीं है यहाँ पर। ये गरीब भी उसी ने पैदा किया है जिसने जिसको अमीर अमीर को जिसने पैदा किया है, मालिक सबका एक है।
नोएडा में फिर से छोटे बच्चों का नियमित टीकाकरण शुरू हो गया है। सेक्टर तीस जिला अस्पताल में टीकाकरण शुरू होने से बहुत सारे अभिभावक बच्चों के साथ पहुंच रहे हैं। आपको बताएं कि जानलेवा बीमारियों से बचने के लिए पांच साल तक के बच्चों को टीके लगाए जाते हैं, जो दूसरी लहर के चलते बंद हो गए। साथ ही अब तीसरी लहर की आशंका को देखते हुए नियमित टीके बच्चों को लगने जरूरी है। तो सेक्टर तीस की तस्वीर आप देख रहे हैं नोएडा की, नियमित टीकाकरण फिर से प्रारंभ हुआ है।
ऐसा है, बच्चों का टीकाकरण कार्यक्रम बहुत जरूरी था। इससे उनकी जो है इम्यूनिटी बढ़ती है, बीमारी से लड़ने की क्षमता बढ़ती है। जो तीसरी लहर को देखते हुए कहा गया कि बच्चे ज़्यादा बीमार हो गए, इसी को सोच में रखते हुए हमने टीकाकरण आज से प्रारंभ कराया है।
वहीं कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने सोशल मीडिया पर पोस्ट के जरिए सरकार पर हमला बोला है। वैक्सीनेशन को लेकर कहा कि केंद्र सरकार की ढुलमुल वैक्सीन नीति ने वैक्सीन वितरण को अधर में लाकर छोड़ दिया है। प्रियंका ने कहा कि आज देश में प्रतिदिन औसतन सिर्फ उन्नीस लाख लोगों को वैक्सीन लग पा रही। ये पोस्ट प्रियंका गांधी का, इसके जरिए एक बार फिर से उन्होंने सरकार की वैक्सीन पॉलिसी पर बड़े सवाल खड़े किए हैं। उनका दावा है कि औसतन उन्नीस लाख वैक्सीन ही रोजाना देश में लग पा रही है लोगों को, और इस दर से वैक्सीनेशन पूरा नहीं हो पाएगा समय पर। मात्र तीन दशमलव चार फीसदी जनसंख्या का पूरा वैक्सीनेशन हो पाया है।